BJP नेता किरीट सोमैया ने अभी तक अगाड़ी सरकार के तकरीबन दर्जन भर नेताओं पर भ्रष्टाचार के या फिर बड़ी हेराफेरी करने के गंभीर आरोप लगाए हैं, जिनमें से दो नेता तो जेल की हवा खा रहे हैं और लगभग तीन से चार जेल जाने के लिए लाइन में लगे हुए हैं और बाकी के नेताओं पर इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की दरअसल तलवार लटक रही है, कभी भी उनका हिसाब किताब किया जा सकता है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से maharashtra सरकार में मंत्रियों के इस्तीफे की मांग के बीच में अब किरीट सोमैया ने एक और 1000 करोड़ रुपए का घोटाला अगाड़ी सरकार के नेताओं द्वारा किए जाने का दावा ठोका है। ये घोटाला कोई 10-20 या फिर 100-200 करोड़ रुपए का नहीं, बल्कि पूरे 1000 करोड़ रुपए का बताया जा रहा है। BJP नेता किरीट सोमैया ने कहा कि शिवसेना नेता यशवंत जाधव और उनकी विधायक पत्नी यामिनी यशवंत ने पिछले दो साल में mumbai में तकरीबन 36 पुरानी इमारतें खरीदी। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि वो पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि अगले कुछ दिनों में enforcement directorate, income tax department और कंपनी मामलों के मंत्रालय इनकी जांच करेंगे। भारतीय जनता पार्टी के नेता ने दावा किया कि यशवंत जाधव और उनकी पत्नी ने पिछले 24 महीने में 1000 करोड़ रुपए में इन संपत्तियों को खरीदा है, जिनमें 1000 फ्लैट, दुकानें और कार्यालय शामिल हैं। सोमैया की तरफ से किए गए इन दावों की वजह से maharashtra के सत्ता के गलियारों में हलचल तेज हो चुकी है। BJP का कहना है कि जब तक सभी भ्रष्टाचारी नेताओं को वो सलाखों के पीछे नहीं डलवा देते, वो ऐसे ही नेताओं को एक्सपोज करते रहेंगे और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों तक उनके सबूत पहुंचाने में उनकी मदद करते रहेंगे। तो कुल मिलाकर के एक और बड़ा घोटाला, और ये बड़ा नहीं दोस्तों, बहुत ही बड़ा घोटाला, 1000 करोड़ रुपए का घोटाला किए जाने का जो है दावा ठोक रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से पूर्व सांसद और नेता किरीट सोमैया। उन्होंने कहा है कि बहुत ही जल्द इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और जितनी भी जो कंसर्न डिपार्टमेंट हैं वो उन्हें जांच के घेरे में आड़े हाथों लेते हुए दिखाई देंगे। बहरहाल जो दोस्तों उन्होंने 1000 करोड़ रुपए का घोटाला करने का दावा ठोका है maharashtra की अगाड़ी सरकार के नेता यशवंत जाधव और उनकी पत्नी पर, इस पर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।